नमस्कार, आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times में आपके साथ दिति शर्मा। ताजमहल के लिए दुनिया भर में अपनी अलग पहचान रखने वाला आगरा शहर अब जल्द ही इंडस्ट्रियल रूप में भी अपनी छाप छोड़ेगा। योगी सरकार ताजनगरी को इंडस्ट्रियल सिटी के रूप में विकसित करने जा रही है। शहर में होने जा रहे इंटीग्रेटेड मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर से यह मुमकिन होगा। हाल ही में हुई कैबिनेट की बैठक में इस प्रोजेक्ट के लिए एनआईसीडीसी और UPCIDA के बीच शेयर होल्डिंग एग्रीमेंट को हरी झंडी दिखाई गई। शहर के विकास को रफ्तार देने वाला ये प्रोजेक्ट अब गति पकड़ेगा। आगरा के रहन कला और कुबेरपुर में एक हजार एकड़ से अधिक जमीन पर एक क्लस्टर डेवलप किया जाना है। पूर्व में यह जमीन थीम पार्क के लिए ली गई थी, लेकिन अब इस जमीन पर क्लस्टर बनेगा। यह जमीन Yamuna Expressway, लखनऊ एक्सप्रेसवे और अमृतसर कोलकाता इंडस्ट्रियल कॉरिडोर के समीप है। इस प्रोजेक्ट को केंद्र सरकार की कार्यदायी संस्था National Industrial Corridor Development and Implementation Trust और Uttar Pradesh State Industrial Development Authority की ओर से डेवलप किया जाना है। दोनों संस्थाओं का शेयर होल्डिंग एग्रीमेंट लंबित था, जिसे हाल ही में कैबिनेट बैठक में अनुमति दी गई। आपको बता दें कि इंटीग्रेटेड मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर के लिए पंद्रह पेड़ों को हटाया जाना है। इसके लिए सुप्रीम कोर्ट से अनुमति मिलने का इंतजार है। UPCIDA के अधिकारियों की माने तो पेड़ हटाने की अनुमति मिलने के साथ ही ग्राउंड पर कार्य तेजी से शुरू कर दिया जाएगा। इस प्रोजेक्ट का सीधा फायदा उद्योग जगत को होगा। इंटीग्रेटेड मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर में फैक्ट्री लगेगी। इससे आसपास के लोगों को रोजगार भी मिलेगा और तैयार सामान को रोड या फिर ट्रेन से आसानी से अन्य राज्यों में भेजा जा सकेगा। अब तक टूरिज्म इंडस्ट्री के रूप में पहचान रखने वाला आगरा की इंडस्ट्रियल सिटी के रूप में भी छाप देश और दुनिया में पड़ेगी। इससे शहर की इकोनॉमी को फायदा पहुंचेगा। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Uttar Pradesh Times. धन्यवाद।